हेलो एवरीवन, देखिए अब Example 4.5 करते हैं। देखो इसमें क्या कहता है, कहते हैं ना element delta L is equal to में डेल्टा एक्स आई कैप, मतलब क्या ये करंट एलिमेंट के आपके इसमें बताया हुआ है। जैसे कि आपने बायोट सावर्ट्स लॉ में पढ़ा है ना कि हम क्या करते थे, एक वायर लेते थे जिसमें हम छोटा सा पार्ट लेते थे जिसको हम करंट एलिमेंट बोलते थे I D L, ठीक है, याद आया कुछ। और हम इसकी वजह से पॉइंट, किसी पॉइंट पी पर मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू निकालते थे बायोट सावर्ट्स लॉ में, ठीक है। तो वैसा ही क्वेश्चन है ये, जिसमें ये कहता है आपको कि करंट एलिमेंट दिया हुआ है डेल्टा एक्स आई कैप, जिसमें डेल्टा एक्स की वैल्यू वन सेंटीमीटर दी हुई है। तो यानी कि मैं इसको डी एल लिख सकता हूँ डेल्टा एल को, ठीक है, डी एल लिख सकता हूँ, और डेल्टा एक्स को मैं डी एक्स लिख सकता हूँ इस तरीके से। तो यहाँ पर जो डी एक्स की वैल्यू दी हुई है वो वन सेंटीमीटर दी हुई है, या आप डेल्टा एक्स लिख लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, सिर्फ ये समझाने के लिए। तो ये वन बाई हंड्रेड मीटर हो जाएगा, ठीक है, ये तो चीज़ समझ में आ गई आपके। आई कैप मतलब क्या है कि जो करंट की डायरेक्शन है वो ये एक्स एक्सिस के लोगे। आई कैप पता है आपको, एक्स एक्सिस आई कैप होता है, जे कैप वाई एक्सिस होता है, और के कैप क्या होता है, डायरेक्शन unit वेक्टर्स होते हैं ना, ये के कैप किसके लोग, जेड एक्सिस होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो बोल रहा है कि ये जो करंट एलिमेंट है is placed at the origin, origin पे प्लेस्ड है ये, जैसे ये वाई एक्सिस हो गया, ये एक्स एक्सिस हो गया, तो ये ओरिजिन पर प्लेस्ड है, और ये डायरेक्शन बता रही है कि करंट की डायरेक्शन आई कैप है, मतलब कि एक्स एक्सिस के अलोंग है। Carry the large current I कितना, टेन एम्पियर का इसमें करंट जा रहा है, ठीक है जी, करंट भी आपको पता चल गया कितना है, टेन एम्पियर का। What is the magnetic field on the Y axis at a distance of zero point five metre, तो वाई एक्सिस ये है, तो यहाँ से ज़ीरो पॉइंट फाइव मीटर की दूरी पे यानी कि इस पी पॉइंट पर आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। तो सिंपल सा बायोट सावर्ट्स लॉ का फॉर्मूला पता है आपको, वेक्टर फॉर्म में क्या होता था, याद है कुछ बताओ, वेक्टर फॉर्म में याद है, D B vector is equal to में म्यू नॉट फोर पाई, अगर याद आया हो थोड़ा थोड़ा, ठीक है, mu naught by four pi I, और यहाँ आता था आपके पास D L cross R cap, vectors में होते थे, और नीचे आर क्यूब होता था, ठीक है। वेक्टर फॉर्म में मैंने बताया हुआ है, आप थ्योरी में आप इसको चेक कर सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पर मैंने ये वाला क्यों लिखा, सिंपल स्केलर फॉर्म में जो लिखा था हमने mu naught by four pi I D L sine theta over में आर स्क्वायर वाला क्यों नहीं लिखा, क्योंकि इसमें आपको एंगल भी पता करना है, और ये पता होना चाहिए कि एंगल जो है वो किस किस के बीच में है। तो ये वेक्टर फॉर्म से ज़्यादा पता चलता है, ये आप देख लेना, इसको ही हमने यहाँ पर कन्वर्ट किया था इस फॉर्म में, ठीक है, देख लेना थ्योरी में। तो डी एल और आर के बीच का एंगल होता है, ठीक है, डी एल क्रॉस आर, तो D L R sine theta बनाएंगे हम इसको, ठीक है। देखो म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई, और ये कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी होती है, इसकी वैल्यू कितनी होती है, mu naught by four pi की वैल्यू कितनी होती है, टेन की पावर माइनस सेवन होती है, ठीक है, याद रखना। आई और D L R sine theta लिख देंगे हम इसको, ठीक है, और ये आर क्यूब, तो ये इससे कटेगा तो ये स्क्वायर बन जाएगा नीचे। तो सिंपल ये आपको बताना था कि डी एल और आर के बीच का एंगल होता है ये थीटा। तो थीटा यहाँ पर देख लो क्या है, देखो डी एल ये हो गया, क्योंकि ये डी एल डी एक्स ही है ना हमारा, ठीक है, क्लियर है। तो ये हो गया हमारा करंट एलिमेंट जिसकी डायरेक्शन ये है, क्लियर, डी एल ये वाला, तो आई क्या कह लूँगा, ठीक है, क्लियर। तो ये डायरेक्शन हो गई डी एल की, और जो आर है, आर मतलब ये दूरी, दूरी कितनी है, जीरो पॉइंट फाइव मीटर की है पी पॉइंट तक, तो आर कितना है हमारा जीरो पॉइंट फाइव मीटर। तो इनके बीच का जो ये एंगल है ये कितना है, नाइन्टी डिग्री है, तो थीटा नाइन्टी है, और साइन नाइन्टी क्या होता है बताओ आप, वन होता है। तो सिंपल हो गया क्वेश्चन, टेन की पावर माइनस सेवन ये आ गया, mu naught by four pi, I की वैल्यू टेन एम्पियर है, डी एल, डी एल की वैल्यू ये है हमारे पास डेल्टा एक्स आई, और डेल्टा एक्स की वैल्यू वन सेंटीमीटर है, तो यानी कि वन बाई हंड्रेड।
क्लियर है, समझ रहे हो ना। डी एल डेल्टा एल एक ही बात है यहाँ पर। तो ये इसकी वैल्यू कितनी है, delta x i cap. Delta x की वैल्यू कितनी है, वन सेंटीमीटर, या डी एक्स लिख सकते हो जैसे कि ये मैंने आपको बोला था, तो वन बाई हंड्रेड हो गया, ठीक है। अब आई कैप की वैल्यू क्या है, वन होती है, unit वेक्टर होता है ये तो, ठीक है, unit वेक्टर की वैल्यू वन होती है, तो इसलिए नहीं लिखा i cap. One by hundred हो गया ये, ठीक है। और आपके पास जो साइन थीटा इज़ वन यानी कि साइन नाइन्टी वन, ठीक है। और नीचे क्या बचा था, आर स्क्वायर, आर स्क्वायर यानी कि point five into point five, ठीक है ना। तो मैं इसको point five into point five लिखूंगा तो नीचे टेन आएगा, इसके भी नीचे टेन आएगा, वो दोनों टेन ऊपर जाएंगे, क्या बन जाएगा, हंड्रेड बन जाएगा। तो ये हंड्रेड इससे गया, ये फाइव टू ज़ा टेन, तो ये आ गया आपके पास टू बाई फाइव इंटू में टेन की पावर माइनस सेवन, यानी कि zero point four, five four ज़ा ट्वेंटी ना, जीरो पॉइंट फोर इंटू में टेन की पावर माइनस सेवन, पॉइंट हटाओ आप यहाँ से, तो टेन आ गया ये टेन की पावर माइनस सेवन, तो ये बन जाएगा आपके पास फोर इंटू में टेन की पावर, अब ये वन है ऊपर जाके माइनस वन, तो टेन की पावर माइनस एट टेस्ला। तो ये आपके पास जो है मैग्नेटिक फील्ड आ गया। अब करंट एलिमेंट जो था हमारा डी एल के लिए था, तो ऑब्वियस होता है जो हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड है वो भी डी बी ही आएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास इसका answer आ गया। क्या इतनी बात क्लियर है। अब इसकी डायरेक्शन अगर आप देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो राइट हैंड रूल से। राइट हैंड रूल क्या कहता है आपके पास, जो थंब रूल होता है हमारा कि थंब को करंट की डायरेक्शन में करो और जो ये आपकी फिंगर्स हैं, ये कर्व्ड फिंगर्स, ये बताएंगे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन। तो ये मेरा राइट हैंड है, करंट की डायरेक्शन देख लो, थंब के अलोंग है, एक्स एक्सिस के अलोंग, और ये बाहर की तरफ आ रहा है, तो यानी कि बाहर की तरफ कौन सा एक्सिस है इसमें, देखो एक्स और वाई तो ऐसे होता है, ठीक है, जेड कैसे होगा, ऐसे, ठीक है ना, जेड ऊपर की तरफ होगा और एक अंदर की तरफ होगा। जैसे अगर हम इसको बनाएं इस तरीके से बनता है ना, ये ये इस तरीके से, ये एक्स मान लो, ये वाई मान लो, और ये वाला ऊपर वाला जेड होगा, तो ये जेड कॉपी में तो नहीं बनेगा, तो जेड हो गया ये, क्लियर है। तो ये यानी कि बाहर की तरफ आ रहा है तो प्लस जेड एक्सिस की अलोंग इसकी डायरेक्शन होगा। तो हम यहाँ लिख देंगे direction of magnetic field is along plus Z axis, ठीक है, अंदर की तरफ माइनस होता है। अब आप बुक में देखोगे कहीं जगह तो वहाँ एग्जाम्पल में जब सोल्व किया हुआ है ना तो उसकी डायरेक्शन ना फॉर्मूले से निकाली हुई है। फॉर्मूले से कैसे निकाली हुई है, जैसे आप देखोगे ना उसमें तो इस तरीके से लिखा हुआ है कि ये डी एल क्रॉस में आर है, ठीक है, डी एल क्रॉस में आर हो गया। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, देखो डी एल की वैल्यू तो उसने बोली हुई है आपको डेल्टा एक्स आई कैप, और आर की जो डायरेक्शन है, वो जो आर की जो डायरेक्शन है यहाँ पर वो किसके अलोंग है बताओ, ये वाला वाई एक्सिस के अलोंग है और ये जे कैप में होता है, तो इसको मैं वाई जे लिख सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ से ये डेल्टा एक्स और ये जो है वाई आ गया यहाँ पर, इस तरीके से हम लिख सकते हैं इसको, ठीक है। और ये वाला बच गया आई क्रॉस जे कैप। अब आई क्रॉस जे आपको पता है क्या होता है, के होता है, तो इनका जो answer होगा इन दोनों का वो के कैप के अलोंग आएगा। तो यानी कि जो डायरेक्शन है मैग्नेटिक फील्ड की वो किसके अलोंग है, के कैप यानी कि जेड एक्सिस के अलोंग है। तो इस तरीके से भी आप बोल सकते हो या नहीं, ठीक है, क्योंकि आपको याद होगा ना बुक में भी जैसे लिखा हुआ है प्रॉपर्टी कि आई क्रॉस जे किसके अलोंग होता है, के के, और ऐसे ही हमारे पास जे क्रॉस में के किसके अलोंग होता है, आई कैप, और ऐसे ही के क्रॉस में आई किसके अलोंग होता है हमारा, जे कैप के अलोंग होता है। क्लियर है, तो ये चीज़ पता है आपको। Clear, K cross I cap, I J K, ठीक है, तो जे और के का आई के अलोंग, फिर के और आई का जे के अलोंग, ये चीज़ बनती है हमारे पास। तो आई क्रॉस जे था तो के कैप आ गया। तो ये पता होगा आपको सब प्रॉपर्टीज, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, बायोट सावर्ट्स लॉ का यूज़ हो रहा है, बस आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि ये डेल्टा एल क्या दिया हुआ है, करंट एलिमेंट है, ठीक है। डेल्टा एक्स आई कैप यानी कि करंट की डायरेक्शन आई कैप के अलोंग है, यानी कि एक्स एक्सिस के अलोंग है, और डेल्टा एक्स की वैल्यू यहाँ दी हुई थी, तो फॉर्मूले में डी एल आता है तो वहाँ पर आप पुट कर सकते हो। क्लियर है इतनी बात बताओ, ठीक है, easy है, कर लोगे। चलो नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Clear, okay, thank you.